जय माता दी दोस्तों। इन छह राशियों पर बजरंगबली और शनिदेव का रहेगा आशीर्वाद। बिगड़े बनेंगे काम, मिलेगा शुभ परिणाम। ज्योतिष shastra के अनुसार सभी लोगों के जीवन में राशियों का बहुत ही महत्व माना गया है। आप अपनी राशि की सहायता से अपने भविष्य की बहुत सी जानकारियाँ एकत्रित कर सकते हैं। ज्योतिष के जानकारों का ऐसा कहना है कि ब्रह्मांड में निरंतर ग्रहों की स्थिति में बदलाव होते रहते हैं, जिसकी वजह से सभी बारह राशियाँ प्रभावित होती हैं। इन्हीं ग्रहों की स्थिति के अनुसार ही व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं। अगर ग्रहों की स्थिति ठीक हो तो इसका शुभ परिणाम मिलता है, परंतु ग्रहों की स्थिति ठीक ना हो तो इसकी वजह से बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज से ऐसी कुछ राशियां हैं जिनके ऊपर बजरंगबली और शनिदेव का आशीर्वाद बना रहेगा और उनके कामकाज में जो भी रुकावटें उत्पन्न हो रही हैं वो सभी दूर होंगी। यह लगातार प्रगति की ओर अपना कदम बढ़ाएंगे। आज हम आपको इन्हीं भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। आइए जानते हैं किन राशियों पर रहेगा बजरंगबली और शनिदेव का आशीर्वाद। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोगों के ऊपर बजरंगबली और शनिदेव का आशीर्वाद बना रहेगा। आपके जो भी कार्य काफी लंबे समय से रुके हुए हैं वो सभी पूरे हो सकते हैं। आपको चारों तरफ से सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। घर परिवार के बड़े बुजुर्गों की तबीयत में सुधार आएगा। पिता के सहयोग से आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। आप अपने किसी पुराने रिश्तेदार से मुलाकात कर सकते हैं जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। आप अपने व्यापार में कुछ बदलाव करेंगे जो आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों को बजरंगबली और शनिदेव के आशीर्वाद से अपनी योजनाओं में सफलता हासिल होगी। आपकी बुद्धि का विकास होगा। कार्य क्षेत्र में आने वाली सभी बाधाएं दूर हो सकती हैं। आपके द्वारा किया गया पुराना निवेश फायदेमंद साबित हो सकता है। जीवन साथी के साथ रोमांटिक पल व्यतीत करेंगे। आपको आने वाले दिनों में कुछ नया सीखने को मिल सकता है। आप किसी लाभदायक यात्रा पर जा सकते हैं। तुला राशि। तुला राशि के लोगों को अपने कामकाज में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। बजरंगबली और शनिदेव के आशीर्वाद से आपकी मानसिक परेशानी दूर होगी। जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं, उनको प्रेम संबंधित मामलों में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। आप संपत्ति में निवेश करने की योजना बना सकते हैं। घर परिवार की आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। आप कोई नया कार्य आरंभ कर सकते हैं जो आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होने वाला है। मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा। धनु राशि। धनु राशि के लोगों के जीवन में कुछ अच्छी घटनाएं घटित हो सकती हैं। बजरंगबली और शनिदेव के आशीर्वाद से आपके मनोबल में बढ़ोतरी होगी। आपको अपनी मेहनत का पूरा फल मिलने वाला है। जो लोग काफी लंबे समय से नौकरी की तलाश कर रहे थे उनको अच्छी नौकरी मिल सकती है। बहुत शीघ्र ही सफलता आपके कदम चूमने वाली है। आप किसी नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। घर परिवार के लोगों का पूरा सहयोग मिलेगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोगों को बजरंगबली और शनिदेव के आशीर्वाद से अच्छे परिणाम हासिल होने वाले हैं। आपके जीवन में जो भी परेशानियां चल रही हैं वो खत्म हो सकती हैं। सामाजिक कार्य और राजनीतिक कार्य में आपको सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। घर परिवार में खुशहाली का वातावरण बना रहेगा।
आपके सोचे हुए कार्य पूरे हो सकते हैं। विवाह योग्य लोगों का विवाह पक्का हो सकता है। आपकी सेहत अच्छी रहेगी। मीन राशि। मीन राशि के लोगों को बजरंगबली और शनिदेव के आशीर्वाद से काफी लंबे समय से रुका हुआ धन वापस मिल सकता है। आप अपने सभी कार्य आसानी से पूरे कर सकते हैं। आप अपने किसी पुराने मित्र से मुलाकात कर सकते हैं। घर परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा। आपको अपने किसी करीबी से उपहार मिलने के योग बन रहे हैं। कुछ अनुभवी लोगों के साथ संपर्क बन सकते हैं जो आपके लिए काफी मददगार साबित होंगे। मेष राशि। मेष राशि के लोगों का आने वाला समय मिश्रित फलदायी रहने वाला है। आप अपने अधूरे कामकाज को पूरे करने की कोशिश में लगे रहेंगे। कार्य क्षेत्र में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आप अपना gharelu जीवन अच्छा व्यतीत करेंगे। माता पिता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आप अपनी कठिन मेहनत से सफल हो सकते हैं, परंतु आपको अपनी भावनाओं पर काबू रखने की आवश्यकता है। भावनाओं में बहकर आप कोई भी महत्वपूर्ण फैसला मत लीजिए। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।